इस वक्त की बड़ी खबर साबने आ रही है को डर्मा जिले से जहां सोने की ठगी का मामला सामने आया है गटना तिलेय थान और शेत्र की हैं जहां हॉल्माक वाले सोने के कंगन दिखा कर अलग-अलग बैंकों से लोन लेकर ठगी किया जा रहा था यह मामला पूरा फर्जी हॉल्माक से जुड़ा हुआ है बता दे अपरादी दलजित सिंग भाठिया उनकी पत्नी और अन्य साथे मिलकर बैंकों से गोल्ड लोन लेते थे और जब इमाय चुकाने की बात आती थी तब कहते थे पैसे नहीं है गोल्ड को बेच दीजिए समझोते की ताहत बैंक के द्वार आर्य जोलर्स की स्वर्ण वर्साई को बिलाया गया और उन्होंने सोने का हॉलमाक देखकर 90% वैल्यू लगा दी लेकिन जब दूसरे स्वर्ण वर्साई ही मानुशू ने उसी सोने को गलाया तो उससे महस 30% की पायोरिटी पाए गई कि लाल पुलीस पूरे मामले की जाच कर रही है बैंक में जहां करके लोगल्ड लोगन के नाम एक पसा मुठृ बैंक हो चाहिए व स्कौने को वार्वा Northern ओव। रॉधर लोगन का है कि हम लोगों को भी को बैंक फेंक वालों को बैंकर करें कि करमचारी ने हमको फोन करके बोला कि मेरे हैं कस्टमर है पूजा भाधिया जिसने एक समान गर्खा हुआ है तो मैंने उस समान को जाके देखा तो समान में 916 का हूल मार्किंग था तो मैंने उनका वैलू 90% का वैलू लगा कर दिया जब मैंने उस जेवर को लेके आया अपने चेकर पास और मैंने जहां चरते हैं वहां पर भाते कर वा पीज़ती निकला 30% उसकोन मैंने फिर मिर्तु फानेमर से लए था तो पूजा भाधियों का रिग हमको एक लाख चालीस ज्यार का देब अभी तक 10 तो क्या लगता कि इसके पिछे बहुत बड़ा सरगना है यह बहुत जगा तिलिया बजार में बहुत जगा समान को गिर्मी रख रखके पैसा सब जगा से लेते हैं इसमें मुतु फाइनर्स में इन लोग रखे हुई है और बैंक ऑफ इंडिया में लिए जयदा जानकारी के लिए हमारी सयूगी पियूज सिंक फोन लाइन पर जूर चुके है पियुष कोडर्मा जीले से सोनी की ठगी का मामला सामने आया है जहां बैंकों से गोल्ड लोन लिया जाता था और इमाई चुकाने वक्त बोला जाता था कि पैसा नहीं है गोल्ड बेच दे पियुष क्या है आगे की जानकारी जहां बता दूँ कि यह मामला से कोडर्मा जीले के तिलिजा थान चेत रखा है जहां पर एक व्यक्ति के उपर यहां आरोप लगा है वो नकीली सोने मतलब कम सोने के पसेंटेज का कंगन बना हुआ वो अलग-अलग बैंकों में मुद्फूट फाइनेंस कैंडरा बैंक बैंक और इंडिया बैंक ऑफ माराश्या इस बैंकों में वो कंगन को गिर्वी रख करके खुद से और अपनी पस्नी जो पूजा भाटिया उनके द्वारा गिर्वी रख करके और गोल्ड लोन लेता था और उसके बाद वो लोन नीच तुकाता था अभी हाल में यह मामला प्रका उसे में हम लोग बेश देंगे तो उसने उसमे चुडाने से इंकार करते हैं कहाके हमारे पास पैसे नहीं है इसी बेस जब बैंक ने को किसी सुनार के पास बेचा तो जब इस वो जो जो बैंक मेरेजर ने उसे कहा कि हम इस मामले को देख रहे हैं अलाकि वो एक्टी जो है वो सुनार है वो पुलिस से पास चला गया पुलिस ने इस मामले में लिप्त बलजीद भाटिया उसके सहीयोगियों को उठाया और पूस्ताच की लेकिन बैंक के तरफ से जो है किसी भी तरह का लिखित आवेदन नहीं दिया गया तो कहीं न कहीं इसमें बैंक की सनलिप्ता भी सामने आ रही है कि जब बैंक के साथ ठगी हुई है बैंक वो 90% भल्यू दे करके जब लोन लिया गया और मांतर 30% सोना आ रहा है और इसमें बैंक की सासर भाजिया यो है मामला सामने आया था कि सोने के लेंडेन को लेकर यो कि जान गई थी जिसमें बज़े से इसे जेल भी जाना पड़ा था उसके बावजूद भी पुलीस इसको बस यह कहकर प्यार बॉन पर छोड़ दी है कि किसी भी तरह का किसी के विव्यक्ति के द्वारा इस आदमी के नाम पर कावेदन नहीं दिया गया शिकायत नहीं की गई है जी बहुत-बहुत शुक्रिया प कर दो शापको